पर दोस्तो मैं मानाता बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर दोस्तो आज हम बात कर रहें कि मार्केट के बिग बुल कहने वाले परसंट अगर हम कहें तो दा बिग बैरिसमें भी कह सकते हैं उनोंने ट्रेडिंग से और इन्वेस्टिंग से दोनों तरह से पैसा काते हैं और सब्से जाथा पैसा उनोंने बहीचे मार्केट के बारे में कुछ पता भी नहीं था तब वो मार्केट से इतना पैसा कमा रहे थे और बही पर अगर देखें तो बासर साल की उमर में क्योंकि एक बहुत बड़ी एज नहीं है जिस एज में वो आपको छोड़ करके जा सके क्योंकि उनकी बहुत सारी ऐसी आदते थी जो उनको इस मुकान तक ले गए उन्होंने अ अगर चलता है तो इस चीच की भी एक न्यूज बन जाती है बही निर्मलाद सीता रमाट जी जो की आपको पता है मारी फाइनेंस मिनिस्टर उन से मिलने गए थे जो चपल पहन करके चले गए और यही चीजे दरसातिये की वेक्ति का जो वेक्तित वहे वो किस तरह का है तो राके जुन जुन बाला जी एक बहुती सांत स्वभाब के वेक्ति थे और बही पर देखें तो उनकी कुछ ऐसी आदते भी जैसे उन्हें डाविटीज थी और उनके पैर बगएरा में सूजन भी आती थी लेकिन उसके बाद जूद भी उन्हें सराब बगएरा की आदत थी और वो सराब पीते थे सिगार भी पीते थे उनकी कुछ ऐसी कहबते भी हैं ऐसी लाइने भी हैं जो आपको याद होनी चाहिए वो कहते हैं कि मार्केट और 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 दोनों मैं बहुत प्यार से चलाता हूँ और प्यार से चलती है जो प्यार से मैनेज करता हूँ मार्केट र अब किस मुकाम तक पहुँच चुके थे बेसक अब हमारे बीच नहीं रहें तो एक बार उनकी आत्मा की सांती के हम प्रआफना करें गये लिकिन दोस्तो अ बहुत सारी चीजह सीखे भूँए अब तक और सायध आप फुचर में भी सीखेंगे इंडिया में कहें तो बहुत ही एक high level की personality आप कह सकते हैं राकेज उन्यून वाला के लिए जो की काफी बड़ी बात होती मार्केट से इतना पैसा कमा और बहुत सारे लोग मार्केट में उन्हें देख करके आए हैं बहुत सारे लोगोंने मार्केट में उन्हें देख करके entry की है तो यह काफी बड़ी चीज है किसी भी person के लिए अगर लोग follow करते हैं उनके portfolio में जो भी stocks रहते हैं लोग उसमें blindly निवेश कर देते हैं वह अपना risk manage करके चलते हैं आप चाहें manage करके चले या ना चले सारी चीजों को समझना और सोचना भी बहुत जरूरी है राकेज उ नहीं यह bearish company में तो यह दोनों चीजें आपको क्या लगता है यह big bull ही कहना सही होगा या bearish कहना ज्यादा सही होगा वह आप comment box में बता सकते हैं अगर मैं अपनी नजर से कहूं तो एक time में वह big bearish man के नाम से ही जाने जाने चाहिए लिकिन आज के समय वह big bull क्यूंकि trading से अ हमारत है उनका portfolio इतना बड़ा हूँ चुका था कि उनके लिए अब ज्यादा कुछ करने की जरूरत भी नहीं पड़ रही थी उनके इतनी इतनी हिस्सेदारिया हैं कंपनियों के अंदर और यह एक अच्छी चीज देखने को मिली उनके वेक्तित में जो उन्होंने निवेश तक गिर्मी रखने को तयार होंगे उन्हें बेच करके भी पैसा मार्केट के अंदर लगा देंगे तो ऐसी opportunity इसको तलासते थे अगर उन्हें opportunity मिलती मार्केट में तो बेसके चैक कैसे भी सही वो उसमें निवेश करते थे और inequality की बज़े से आज आप और हम उनकी बाते कर रहे हर एक चीज को उनकी फॉलो करते आ रहे हैं बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं परसनली तोर पर आप भी कमेंट बॉक्स में बताईएगा आपको क्या लगता है उनके बारे में और क्या आपको भी ये घटना दुखत महसूस हुई है या पर नहीं और वीडियो अगर अ कर सकते हैं दोसको